मैं बहस करने पे विश्वास नहीं रखता हूँ, पर कुछ भी हो जाए, सत्य और असत्य के बीच में भी मैं चुप रह करके परिस्थितियों का जायजा लेता हूँ। परिस्थिति कैसी भी हो, मैं अपनी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी को हमेशा लेकर के चलूँगा और समाज हो या रिश्तेदार हो, अगर मेरे पास कोई आएगा तो मैं उसकी भी सहायता करूँगा। निश्चित तौर पे जिसको मेरी बुराई करनी है करने दो, पर मुझे किसकी किसी के भी बुराई से कोई मतलब नहीं है। परंतु लोगों के मध्य में रह करके, लोगों का हेल्प कर करके आपके ही धन और आपके ही बुद्धि को कोई चुरा ले जाए तो ये जीवन का कहीं न तो कहीं एक बड़ा नुकसान का कारण बनता है। नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं तुला राशि वाले और ये जो बातें मैंने आपको बताई है ये आपके लिए ही बताई है। इसीलिए इस बात को ध्यान अगर रखेंगे और थोड़ा चालाक बनेंगे तो जीवन के उचित लक्ष्य की ओर पहुंच सकते हैं। प्रिय तुला राशि वाले, मार्च महीने का संपूर्ण राशिफल लेकर के, यानी एक तारीख से लेकर के इकतीस तारीख का मध्य का संपूर्ण भविष्यवाणी लेकर के मैं astrologer dr. ravi gupta आपके समक्ष प्रस्तुत हो गया हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसा रहेगा पूरा इकतीस दिनों का हाल। ये जो भविष्यवाणी रहेगी ये ग्रहों के गोचर के आधार पर रहेगी और चंद्र राशि पर रहेगी। कई बार मैंने देखा है कुछ लोगों को चंद्र राशि से मैच नहीं करता है, तो आप तुला लग्न के हिसाब से भी देख सकते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात, क्योंकि यह राशिफल जो है, यह जो भविष्यवाणी है, यह ग्रहों के गोचर के आधार पर है, अतः इस बात की हंड्रेड परसेंट श्योरिटी कहना मुश्किल होती है कि मैच कर जाए। कभी-कभी लोगों के अपनी जन्म पत्रिका में परिस्थितियां भी ठीक नहीं होती हैं तो गोचर का प्रभाव थोड़ा कम पड़ता है। तो चलिए इस इकतीस दिन के भविष्यवाणी में मैं एक एक महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करूंगा, जिसमें कर्म क्षेत्र से लेकर के इनकम, विदेश यात्रा, संपत्ति, संतान और जो महत्वपूर्ण पार्ट होते हैं जीवन के, दाम्पत्य जीवन, इन सभी चीज़ों पे भी चर्चा करूंगा। तो सर्वप्रथम तुला राशि वाले, मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि कैसा रहेगा मार्च के महीने में, यानी पूरे इकतीस दिनों में आपके कर्म क्षेत्र का हाल। प्रिय तुला राशि वाले, आपके कर्म क्षेत्र का लॉर्ड जो है चंद्रमा है, जो हर सवा दो दिन में अपनी राशि को परिवर्तित करता है। लेकिन अगर मैं बात करूं तो निश्चित तौर पे आपके कर्म क्षेत्र पे जो है बृहस्पति की पंचम दृष्टि पड़ रही है और यहाँ पे कर्क राशि है और यह उनकी उच्च की राशि होती है। निरंतर बृहस्पति आपको कर्म क्षेत्रों में सफलता की ओर धीरे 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 लेकर के जा रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। लग्न कारक ग्रह जो है शुक्र, यह भी कर्म क्षेत्रों को बढ़ाने वाला होता है। तो शुक्र की बात करूं तो शुक्र जो है यह बारह मार्च तक तो निश्चित तौर पे उच्च के हैं, लेकिन बारह मार्च के बाद जब यह सप्तम भाव में मेष राशि में आएंगे तो लग्न को देखेंगे, जो आपकी बुद्धि के प्रकाष्ठा को बढ़ाएगा, आपको नॉलेजेबल बनाएगा और व्यापार और नौकरी में बड़े अवसर आपके जीवन में खुलेंगे और देश और दुनिया में समाज में सम्मान की प्राप्ति होगी।
उसी के साथ में जो व्यक्ति भी विदेशों से एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड काम भी कर रहे हैं, अगर आपकी मैं चर्चा करूं तो 15 मार्च तक इसमें बढ़ोतरी कंटिन्यू बेहतर होता रहेगा। 15 मार्च के बाद जब सूर्य का राशि परिवर्तन होगा इसके बाद भी बेहतर होगा, इसमें कोई शक नहीं है। अगर मैं लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट की बात कर लूं तो लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में स्पष्ट तौर पर आपको यह समझने की जरूरत रहेगी कि 15 मार्च तक जब तक सूर्य पंचम हाउस में रहेंगे, शत्रुगत राशि में है वो कुंभ राशि में, तो दिक्कत होगा। 15 मार्च के बाद लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में मोटा जो है सफलता की प्राप्ति होनी चालू हो जाएगी। अगर मैं बात करूं आय की स्थिति कैसी रहेगी, देखिए आय कारक सूर्य जो है यह 15 मार्च तक आय के स्थान को यानी स्वयं की राशि को देख रहे हैं। धन कारक आपकी kundli में मंगल जो है यह जो है 13 मार्च तक धन भाव को कंटिन्यू देखेंगे। सर्वप्रथम मैं बता दूं, इंसान दो तरीके से इनकम प्राप्त करता है। एक प्राप्त करता है जो कंटिन्यू मेहनत करता है और एक प्राप्त करता है जो मेहनत के मध्य में अचानक अचानक उसको मिलता है। तो आय कारक सूर्य जो है 15 मार्च तक आय स्थान को देख रहा है, मतलब 15 मार्च तक धन की कहीं से कोई कमी नहीं होगी। 15 मार्च के बाद सूर्य जब षष्ठ स्थान में चले जाएंगे तो भी मेहनत का जो पैसा है वो आपको मिलता रहेगा। लेकिन धन कारक की बात करूं तो आपके जीवन में 13 मार्च तक जब तक मंगल जो है अपने स्वयं के धन स्थान को देख रहे हैं तो 13 मार्च तक धन की कमी आपको नहीं होगी। अतः जो भी मोटा पैसा आएगा इसको आप सेव करिए, क्योंकि इसके बाद फिर जो है थोड़े से अचानक अचानक मोटे आय में कमी हो सकता है। पर एक बात 100% कंफर्म है कि 13 मार्च तक जो भी पैसे आपके फंसे हुए हैं वो 100% निकल जाएंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूं विदेश यात्रा से रिलेटेड क्या स्थिति रहने वाली है, विदेश यात्रा कारक बुध की बात अगर मैं करूं, 16 मार्च तक बुध जो है मीन राशि में जाएंगे और नीचस्थ हो जाएंगे। 16 मार्च तक आपके जीवन में विदेश यात्रा का योग बहुत ही प्रबल है। आपको कोई भी डॉक्यूमेंट, वीजा या ग्रीन कार्ड से रिलेटेड कोई भी काम कराना है या विदेश जाने से रिलेटेड आप विचार करके रखे हैं तो 16 मार्च से पहले इस फैसले को अपने जीवन में उतारिए, नहीं तो 16 मार्च के बाद निश्चित तौर पर दिक्कत आ सकता है। हालांकि जो लोगों को विदेश जाने से रिलेटेड ऑफिस से या व्यापार से रिलेटेड कुछ संभावना ही नहीं बनती थी, यानी कुछ लाभ ही नहीं होता था, आपका 13 मार्च के बाद ऑफिस में ऐसे सेटलमेंट चालू हो जाएंगे कि आपको जाना है, लेकिन हो सकता है ये नेक्स्ट मंथ में बेटर योग बने, लेकिन कहीं ना तो कहीं यह समय जो है आपके विदेश यात्रा तक 16 मार्च तक ठीक है, 16 मार्च के बाद 13 मार्च के बाद योग बनेगा, लेकिन जाने का चांसेस अगले मंथ में हो सकता है। अगर मैं बात करूं कैसा रहेगा आपके जीवन में दाम्पत्य जीवन का हाल, यानी मैरिड लाइफ, लव लाइफ की स्थिति कैसी रहेगी, देखिए आपके विवाह स्थान के कारक ग्रह मंगल होते हैं जो अष्टम भाव में 13 मार्च तक रहेंगे और यह सप्तमे से द्वितीय हो जाएंगे, यानी सप्तम भाव के मारक हो जाते हैं। मैं बहुत ही क्लियर बताता हूं कि इन दिनों आपके मैरिड लाइफ में थोड़ी सी अविश्वासिता, अस्थिरताएं और परेशानियां चल रही हैं। इन दिनों क्या हो रहा है कि विश्वास नहीं जम पा रहा है और ना चाह करके भी किसी बात को लेकर थोड़ा आर्ग्यूमेंट हो रहे हैं या एक दूसरे के मध्य में इनसिक्योरिटी हो रहा है, जिनका पहले से मैरिड लाइफ चल रहा है या फिर जिनका लव लाइफ चल रहा है। जैसा ही मंगल तेरह मार्च को भाग्य स्थान में जाएंगे तो इनसिक्योरिटी और आपस में मतभेद और अविश्वासिता की स्थितियां तो समाप्त हो जाएंगी। लेकिन विवाह की जहां तक बात मैं करूं, शुक्र बारह मार्च को मेष राशि में आएंगे और शुक्र शुक्र सप्तम भाव के कारक माने जाते हैं। इसलिए तुला राशि वाले आपके जीवन में बारह मार्च का विवाह के योग बहुत ही अच्छे अच्छे आएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। और प्रेम से विवाह के योगों की जहां तक मैं बात करना चाहूं तो आपके जीवन में पंद्रह मार्च के बाद प्रेम से विवाह के योगों में वृद्धि है। यानी जिन लोगों को लगता था कि लव रिलेशन ठीक नहीं हो रहा है, जिन लोगों को लगता था कि विवाह के कोई रिश्ते नहीं आ रहे हैं या दाम्पत्य जीवन ठीक नहीं हो रहा है, आराम करें, आपके जीवन में तेरह मार्च के बाद बड़ा बदलाव हो रहा है और बारह मार्च के बाद विवाह के योग भी बहुत ही अच्छे आ रहे हैं। अगर मैं बात करूं भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति और माता पिता की स्थिति कैसी रहेगी, देखिए सभी को पता है कि तुला राशि में चतुर्थ भावस्थ शनि होते हैं और शनि पंचम भाव में है तो अपनी राशि में शश नामक राजयोग के साथ, लेकिन उनके शत्रु ग्रह सूर्य भी वहां पे बैठे हुए हैं और सूर्य शनि के बल को खराब कर रहे हैं। जब भी कोई पापी ग्रह के साथ उसके शत्रु ग्रह बैठ जाए या उसके दुश्मन ग्रह बैठ जाए तो वह उस प्रकार से बेहतर फल नहीं दे पाता है जिस प्रकार से एक बहुत बड़े योद्धा जो है अपने किसी सामने वाले से युद्ध लड़ रहा हो। यानी जहां सूर्य और शनि एक दूसरे के मध्य में खुद में ही अभी कहीं ना तो कहीं अस्थिरता रूप में है तो आपको इसका परफेक्ट फल नहीं मिल पाएगा। जैसे ही सूर्य शनि को छोड़ेंगे, शनि परफेक्ट अपने घर के बेहतर फल के परिणाम को देना चालू कर देगा। यानी पंद्रह मार्च के बाद भूमि, मकान, वाहन का लाभ मिल जाएगा, माता के स्वास्थ्य में सुधार हो जाएगा, पिता से तरक्की के बहुत ही बेहतर ऑप्शन खुलने चालू हो जाएंगे और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, खानदानी प्रॉपर्टी से रिलेटेड विवाद भी दूर हो जाएगा। अगर आप अपने घर से दूर है तो पास भी आ जाएंगे, अपने माता से दूर है तो पास भी आ जाएंगे। इसलिए पंद्रह मार्च के बाद ही इसमें बेहतर परिणाम देखने को मिलेगा। फिलहाल जो है इसमें दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर मैं बात करूं कैसा रहेगा शिक्षा संतान का हाल, देखिए पंचम भावस्थ आपकी kundli में शनि है, बुध है और शुक्र है, ये तीनों सूर्य है, ये तीनों ग्रह बैठा हुआ है। लेकिन तुला राशि में पंचम भावस्थ शनि अपनी राशि का है जो शश नामक राजयोग में है। परम मित्र बुध इनके साथ बैठा हुआ है और पंचम भाव के सूर्य कारक भी होते हैं। अब यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, सूर्य और शनि के मित्रवत संबंध नहीं है। अतः जिन लोगों को संतान पहले से कंसीव, जो पहले से संतान कंसीव करके रखे हैं, पंद्रह मार्च तक थोड़ी सी अस्थिरता और परेशानियां रहेंगी। पंद्रह मार्च तक थोड़ी सी शिक्षाओं में, शिक्षा में बाधा, तनाव और अस्थिरताएं रहेंगी। हालांकि जिन लोगों का इंटरव्यू वगैरह का रिजल्ट आना है उसके लिए समय फेवर में रहेगा, लेकिन पंद्रह मार्च के बाद उच्च शिक्षा का योग बनेगा, जब परफेक्ट तौर पर शश नामक राजयोग का पूर्ण रूपेण फल मिलेगा। यानी 15 मार्च के बाद जो है आपके जीवन में पूर्ण रूपेण शिक्षा का योग बनेगा। संतान कंसीव होने से रिलेटेड गुड न्यूज मिलेंगे आपको। कोई इंटरव्यू वगैरह होना है तो इसमें परफेक्ट फल मिलने वाला रहेगा और आप पढ़ाई से रिलेटेड विदेश जाना चाहते हो तो बेहतर है। अगर मैं बात करूं प्रथम संतान का, तो प्रथम संतान की तो स्थितियों में सुधार है, लेकिन इन दिनों जो द्वितीय संतान का स्वास्थ्य खराब चल रहा है, द्वितीय संतान को लेकर परेशानियां चल रही हैं या उससे रिलेटेड कोई काम नहीं बन पा रहा है, तो आपके जीवन में 12 मार्च के बाद द्वितीय संतान से संबंधित समस्याएं भी दूर हो जाएंगी और तृतीय संतान का 15 मार्च के बाद सुधार होना चालू हो जाएगा। अगर मैं बात करूं कैसा रहेगा स्वास्थ्य का हाल, शत्रु की स्थिति कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कारक स्थान पे निश्चित तौर पे बृहस्पति और शुक्र तो बैठे हुए हैं, लेकिन मंगल का अष्टमेश होना आपको यूरिन से रिलेटेड, दांत से रिलेटेड, नेत्र से रिलेटेड और पेट से रिलेटेड समस्याओं को बढ़ा रहा है। यह आपके जीवन में सेक्सुअल डिजिट की स्थितियों को भी ठीक नहीं कर रहा है और ब्लड इन्फेक्शन की स्थितियों को भी बढ़ाता जा रहा है। जैसे ही सूर्य, जैसे ही मंगल 13 मार्च को भाग्य स्थान में जाएंगे तो मार्केश तत्व का अशुभ प्रभाव में कमी होना चालू हो जाएगा, यानी इससे रिलेटेड आपके जीवन में लाभ की संभावनाएं बन जाएंगी, लेकिन 12 मार्च के बाद सुधार के अवसर बहुत ही बेहतर देखने को मिलेंगे। उसी तरह से अगर मैं बात करूं कर्ज की स्थिति कैसी रहेगी, तो निश्चित तौर पर आपके जीवन में 15 मार्च के बाद कर्ज में मुक्ति मिलना चालू हो जाएगा और केस मुकदमा जो कंटिन्यू आपको हावी हो रहा है, परेशान हो रहे हैं, परिवार के लोग आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं या ससुराल पक्ष से बड़ा मतभेद की स्थितियों स्थितियों से लेकर के जो परेशानियां चल रही हैं, आपके जीवन में इसका सोल्यूशन 13 मार्च के बाद मिल जाएगा। फिर भी इसके प्रभाव को बेहतर बनाने के लिए मार्च के महीने में क्या करना चाहिए तुला राशि वाले, मैं यही बोलूंगा कि इसके प्रभाव को बेहतर बनाने के लिए गणेश चालीसा का पाठ कीजिए। सीधा सीधी बात है, 13 मार्च तक ओम हन हनुमते नमः, या फिर प्रत्येक दिन जो है 13 मार्च तक जो है आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। इसके अलावा क्योंकि आपकी kundli में शनि भी बहुत ज़्यादा दूषित है, तो मैं बोलूँगा कि आप कम से कम 15 मार्च तक पीपल पेड़ में सरसों तेल का दीप अवश्य जलाइए रात्रि के समय, बेहतर परिणाम के लिए। तो प्रिय तुला राशि वाले, कैसा रहेगा पूरा 31 दिनों का हाल मार्च महीने का, इसकी संपूर्ण भविष्यवाणी मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत कर दी है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।